नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह, आप देख रहे हैं SM news. आज हम लोग हैं रोहिणी के अंदर और रोहिणी में भी उनके साथ हैं जो इस देश की सरहदों में अपना झंडा गाड़ कर आते हैं, राम मलिक जी। राम मलिक जी, आपका स्वागत है हमारे साथ में।
धन्यवाद सुरेंद्र
जी। आपने फ़ौज के अंदर इतना टाइम बिताया है, आपने देश की हर एक हालत भी देखे हैं, आपने बहुत सारी पार्टियां आती जाती देखी हैं। जो देश के इस वक्त मौजूदा हालात चल रहे हैं, मैं अर्थव्यवस्था के बारे में बात करूंगा आपसे। जो आर्थिक स्थिति देश की चल रही है, कहाँ तक ये सही है और कब तक, अगर सही नहीं है तो कब तक ये सही हो पाएगी, किस तरीके से हो पाएगी, वो बताएं।
देखिए सुरेंद्र, मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी से बताना चाहूँगा, पिछले बहत्तर साल से, यानी जब से देश आज़ाद हुआ है, बहत्तर साल से कोई रिलायबल सरकार तो हमें मिली नहीं है आज तक। लेकिन अभी जो वर्तमान सरकार दोबारा गलत तरीके से अपने आप को वहाँ जिसने स्थापित कर लिया पिछले पाँच साल कंप्लीट करके, ये सबसे निकम्मी सरकार साबित हुई है। इससे निकम्मी, इससे ज़्यादा झूठ बोलने वाली सरकार आज तक बहत्तर साल में कोई भी नहीं आई है। और अर्थव्यवस्था इनका तो दरअसल मैं आपको बताऊँ, मुझे तो इनका पहले से पता था, जब ये दो हज़ार चौदह में आए थे मुझे मालूम था ये देश के लिए कुछ करेंगे नहीं, ये देश को सिर्फ बर्बाद करेंगे। लेकिन देश की जनता भी पता नहीं क्यों इनके पीछे लग ली है। आ, इन्होंने जिस दिन से आए हैं तब से ना देश की अर्थव्यवस्था के बारे में कोई ज़रा सी भी चिंता की है, ना देश की सुरक्षा के बारे में चिंता की है, ना इसमें एजुकेशन सिस्टम की चिंता की है। युवा जो हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत हैं, युवाओं को इनको कोई चिंता नहीं है, युवा दिशाहीन हैं। और economy हमारी डे वन से जब से ये आए हैं तब से नीचे जा रही है। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि ये चीज़ें आंकड़े बाहर कभी भी आज तक आए ही नहीं हैं। इन्होंने सब संवैधानिक एजेंसियों को बिल्कुल एकदम से अपने चंगुल में लेकर रखा हुआ है। कोई न्यूज़ अंदर की बाहर आती नहीं है, आंकड़े कहीं के बाहर आते नहीं हैं, सबको डरा के रखा हुआ है। आज देश में जो इन्होंने पिछले पाँच साल पूरे किए हैं वो बहुत ही ख़तरनाक तरीके से किए हैं और किसी भी हालत में दोबारा इनका आने का सवाल नहीं होना चाहिए था। और अब ये देखिए कि हमने तो पूरा ए, मेरे ख्याल में कोई जगह हमने शायद ही छोड़ी होगी, हमने हर जगह से पता किया है, सब जगह। जैसे उत्तर प्रदेश का लीजिए, उत्तर प्रदेश की पूरी रिपोर्ट हमारी खुद की घूमी हुई रिपोर्ट थी कि बीस से उन्नीस हो सकती हैं, इनकी सीटें बीस से इक्कीस नहीं हो सकती हैं, और वहाँ पर बैसठ आ गई। तो ये सारा ईवीएम के द्वारा मैनेज किया हुआ है और जितने दिन ये रहेंगे भारत की economy बर्बाद ही होगी। और मुझे लगता है कि वो दिन दूर नहीं है जिस दिन हम शायद हमारे पास पछताने के लिए भी समय नहीं मिलेगा। तो मैं ये निवेदन करना चाहूँगा देशवासियों से कि तुरंत खड़े हों, खास करके युवाओं से, महिलाओं से, जो हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत समझी जाती हैं, उनको तुरंत खड़ा होकर के, एक होकर के आगे आना पड़ेगा। एक तो इनकी ईवीएम बिल्कुल कैंसिल कराई जाए, ईवीएम से कोई चुनाव ना हो, और जो वर्तमान जो सरकार अपने आप को जिसने स्थापित कर लिया है गलत तरीके से, ये संवैधानिक नहीं है, बिल्कुल अवैध सरकार है, इसको तुरंत बर्खास्त किया जाए। दोबारा चुनाव होने चाहिए देश के अंदर और वो दोबारा चुनाव बैलेट पेपर से होने चाहिए, तब हमारे देश की यानी कि ईमानदार लोग जब चुन के जाएंगे तभी ये अर्थव्यवस्था सुधरे सुधरेगी। वरना मुझे इतना भयानक समय आगे का नज़र आ रहा है कि अब आगे आगे अगर ये जितने दिन ज़्यादा रुकेंगे तो देश बर्बादी की तरफ जाने लग रहा है। इन्होंने टोटल अपने एजेंडे लेके आए, इनको कोई एजेंडा। आप देखिए जितने भी चुनाव आज तक हुए हैं, हर चुनाव में कुछ ना कुछ मुद्दे होते हैं, महंगाई का मुद्दा है, एजुकेशन का मुद्दा है, हेल्थ का मुद्दा है, बहुत मुद्दे होते हैं। इस चुनाव में कोई भी मुद्दा नहीं था। इस चुनाव में मुद्दे थे तो सिर्फ दुश्मन के घर में घुस के किया प्रहार, फिर एक बार मोदी सरकार, यानी जो भी किया इन्होंने सैनिकों के सैनिकों की शहादत कराई है। पुलवामा का जो हमला हुआ है वो हमला कोई अचानक हमला नहीं था, ये प्रायोजित हमला था, सरकार द्वारा प्रायोजित था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सरकार, प्रधानमंत्री या उनकी कैबिनेट ने जाकर के हमला किया है, लेकिन ये इनकी नॉलेज से हुआ है। इन्होंने जो भी, ये पूरी तरह से शामिल है। मैं आपको ये विश्वास दिला सकता हूँ, ये सरकार इस हमले के अंदर शामिल है और नहीं शामिल है तो सफाई क्यों नहीं दे रही है, सामने क्यों नहीं आ रहे हैं। मैं कहता हूँ आधे घंटे के लिए हमारे पास किसी भी चैनल पर आ जाइए, मेरे सवालों के अगर ये जवाब दे देंगे आप देख लें पसीने छूटेंगे इनके। क्योंकि एक परिवार का मुखिया, परिवार का मुखिया उस दिन साढ़े नौ बजे तक शूटिंग कर रहा है, जिसके चौवालीस बच्चे मर गए हैं। कैसे शूटिंग कर रहा है वो, उसको कैसे वहाँ पर दिल लग गया? जब उनसे पूछा गया तो बोला मेरे पास खबर लेट पहुँची है। तो प्रधानमंत्री आप किस चीज़ के हैं? जब आप ही के पास खबर लेट पहुँची है तो आप किस चीज़ के प्रधानमंत्री हैं? तो ये बहुत ही भयानक है। और उन्हीं चौवालीस शहीदों की छाती के ऊपर चढ़ के, डेड बॉडीज़ के ऊपर चढ़ के इन्होंने वोट मांगा है। पूरा देश जानता है उनके नाम पर वोट मांगी है। ये बहुत ही भयानक है सुरेंद्र, बहुत भयानक है। मुझे economy में इनके रहते हुए कोई सुधरने की बिल्कुल आसार नज़र नहीं आ रहे हैं और economy हमारी बर्बाद होगी। तो अब तुरंत देश को मेरी अपील है आपके माध्यम से कि तुरंत देश को खड़ा हो जाना चाहिए और इस सरकार को तुरंत भंग कर देना चाहिए। दोबारा से चुनाव हो और रिलायबल आदमियों को, ईमानदार लोगों को चुन के वहाँ भेजें, तभी हमारी economy सुधरेगी।
आप थे हमारे साथ राम मलिक जी, जिन्होंने बताया कि जो economy है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, देश के अंदर रोज़गार नहीं है, बेरोज़गारिता बढ़ती जा रही है और जहाँ तक है प्राइवेटीकरण होता जा रहा है और इस economy को सही करने के लिए देश के अंदर परिवर्तन बहुत ज़रूरी है। आपने हमारे चैनल से बात करी, इसके लिए धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।